नेक्स्ट टॉपिक है moving coil galvanometer. Double star लगा लो इसके ऊपर, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। टॉपिक का नाम क्या है? Moving coil galvanometer. क्या चीज़ होती है ये? तो जब आप physics लैब में जाओगे तो आपको एक डिवाइस रखा हुआ मिलेगा जो कि होगा galvanometer, जो करंट या वोल्टेज को मेजर करने के लिए यूज किया जाएगा। ये दोनों को मेजर कर सकता है, करंट को भी मेजर कर सकता है, वोल्टेज को भी मेजर कर सकता है और साथ में डायरेक्शन ऑफ करंट भी बता सकता है। इसका जो स्केल है, अगर आपको ये दिखाई दे रहा है तो इसमें देखो इसका जो स्केल है उसमें जीरो बीच में लिखा है और दोनों साइड में रीडिंग्स लिखी हुई है। ये तो जीरो यहाँ पे है और दोनों साइड में देखो रीडिंग लिखी हुई है। इसका मतलब इसका जो पॉइंटर होगा वो दोनों साइड में डिफ्लेक्ट होगा। ये इसका स्केल है सपोज, तो यहाँ जीरो बीच में लिखा है और दोनों साइड में रीडिंग्स लिखी हुई होंगी, वन टू थ्री फोर इस तरीके से, है ना। और ये इसका पॉइंटर है सपोज करो, तो ये दोनों साइड में डिफ्लेक्ट हो सकता है, इधर भी जा सकता है इधर भी जा सकता है। अगर सर्किट में किसी एक डायरेक्शन में करंट होगा तो सपोज करो ये लेफ्ट की तरफ डिफ्लेक्ट होगा। अगर उस सर्किट में अपोजिट डायरेक्शन में करंट हो जाएगा तो ये अपोजिट डायरेक्शन में डिफ्लेक्शन स्टार्ट कर देगा। उल्टा डिफ्लेक्ट होने का मतलब करंट की डायरेक्शन क्या हो गई, अपोजिट हो गई। तो करंट की डायरेक्शन का भी इससे पता चलता है, साथ में ये करंट या वोल्टेज को भी मेजर करके बताता है। लेकिन इसकी एक समस्या है कि ये दोनों को ही एक्यूरेटली मेजर नहीं कर पाएगा, ना तो करंट को एक्यूरेटली मेजर करेगा ना वोल्टेज को, ये अप्रोक्सीमेट वैल्यू बताता है। तो इसलिए जब भी हम रफली किसी चीज़ को कैलकुलेट करेंगे, मतलब अप्रोक्सीमेट आंसर हमको चाहिए होगा, तब हम galvanometer को यूज़ करेंगे। और जहाँ पे थोड़ी और ज़्यादा एक्यूरेसी की बात आएगी वहाँ पे हम Ammeter या voltmeter यूज़ करेंगे। करंट को मेजर करना होगा तो Ammeter यूज़ करेंगे, वोल्टेज को मेजर करना होगा तो voltmeter यूज़ करेंगे। ठीक है, तो ज़्यादा एक्यूरेसी उनमें होती है इसके कंपैरिजन में। क्यों होती है, कैसे आ, हम एक galvanometer को Ammeter या voltmeter में कन्वर्ट करते हैं, ये भी हम पढ़ेंगे इसी टॉपिक के बाद में। ये टॉपिक भी है कि कैसे आप एक galvanometer को ही Ammeter या voltmeter में कन्वर्ट कर सकते हो ताकि उसकी एक्यूरेसी बढ़ जाए, वो ज़्यादा प्रॉपर रीडिंग आपको दे पाए। ठीक है, तो यहाँ पे अब सबसे पहले हम बात करेंगे कि जो moving coil galvanometer है उसका प्रिंसिपल क्या होता है, किस प्रिंसिपल पे ये काम करेगा और इसकी वर्किंग डायग्राम वगैरह सब देखेंगे। सबसे पहले प्रिंसिपल देखते हैं इसका प्रिंसिपल क्या है। तो हमने पढ़ा था कि जब भी किसी करंट कैरिंग कॉइल को मैग्नेटिक फील्ड में रखा जाएगा तो उसके ऊपर एक टॉर्क लगता है। हमने पढ़ा था ना कि कोई कॉइल हो और उसको अगर आप मैग्नेटिक फील्ड में रख दोगे और उसमें करंट फ्लो करोगे तो उसके ऊपर क्या लगेगा, टॉर्क लगेगा, और टॉर्क से कॉइल डिफ्लेक्ट होगी और डिफ्लेक्शन आएगा तो उससे हम उसमें कितना करंट फ्लो हो रहा होगा उसका एक आइडिया लगा सकते हैं। तो उसी प्रिंसिपल पे ये डिवाइस काम करेगा। इसका देखेंगे वर्किंग वगैरह। तो प्रिंसिपल है इसका torque on a current carrying coil.
in magnetic field B. ठीक है, करंट कैरिंग कॉइल को मैग्नेटिक फील्ड में रखने पे क्या लगता है? टॉर्क लगता है। तो इस प्रिंसिपल पे ये काम करेगा। भाई कोई अगर आप डिवाइस बनाते हो तो उसके पीछे कोई दिमाग लगाते हो, कोई लॉजिक लगाते हो कि ऐसे ऐसे काम करेगा, इसमें करंट जाएगा तो इसमें डिफ्लेक्शन आएगा, डिफ्लेक्शन आएगा तो हमको आइडिया लग जाएगा कि कितना करंट होगा। तो ये इस प्रिंसिपल पे काम करने वाला डिवाइस है। अच्छा, इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें लगी होती है? तो ये जो आपको डिवाइस दिखाई दे रहा है, बाहर से तो ऐसा दिखेगा, लेकिन इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें हैं, तो इसके अंदर दो सर्कुलर मैग्नेट्स लगी होती है। कौन सी मैग्नेट्स लगी होती हैं? इनको बोलते हैं सर्कुलर मैग्नेट्स। ये इस तरीके की होती हैं। ये पहली मैग्नेट है सपोज करो, और इस तरीके से यहाँ पे ये दूसरी मैग्नेट हमने रखी हुई है। ये दूसरी मैग्नेट हो गई जिसका ये साउथ पोल है। मतलब कि सामने से देखोगे या साइड से देखोगे तो ऐसा दिखेगा, ऊपर से देखोगे तो कैसे दिखेंगी ये मैग्नेट्स? ऊपर से देखने पे कुछ ऐसे दिखेंगी। ये दोनों जो मैग्नेट्स हैं ना, ये इस तरीके से, इनको सर्कुलर मैग्नेट इसलिए बोलते हैं क्योंकि इनके बीच में देखो, ध्यान से देखो, एक सर्कल जैसा बन रहा है, ये ये गोला जैसा बन गया ना, सर्कल बन गया, इसलिए इनको सर्कुलर मैग्नेट्स बोलते हैं। इनको यूज करने से, सर्कुलर मैग्नेट्स को यूज करने से फायदा क्या है, तो इनका मैग्नेटिक फील्ड ड्रॉ करके बताता हूँ। सर्कुलर मैग्नेट्स का जो मैग्नेटिक फील्ड है वो बीच में तो ज़्यादा होता है और साइड में कंपेरेटिवली कम होता है। हमको बीच में एक कॉयल को रखना होता है इसमें, इस मैग्नेटिक फील्ड के अंदर, तो उसको मिलने वाला मैग्नेटिक फील्ड ज़्यादा से ज़्यादा हो, इसलिए हम सर्कुलर मैग्नेट्स यूज़ करेंगे। अगर हम बार मैग्नेट यूज़ करते हैं, सीधी सीधी मैग्नेट यूज़ करते हैं, तो उनके बीच में एक यूनिफॉर्म सा मैग्नेटिक फील्ड होता है और वो हर जगह बराबर ही होता है। लेकिन यहाँ पे क्या होगा, बीच में थोड़ा ज़्यादा होगा, और ज़्यादा होने से फ़ायदा क्या होगा कि जो कॉइल यहाँ पे रखी जाएगी बीच में, उसको मैग्नेटिक फील्ड ज़्यादा मिलेगा, ताकि उसके ऊपर प्रॉपरली टॉर्क वर्क करे, और टॉर्क लगे तो वो घूमे, और घूमे तो कुछ रीडिंग शो करे स्केल के ऊपर। ठीक है, यहाँ पे इसको दिखाओगे तो कैसे दिखेगा, नॉर्थ पोल से साउथ पोल की तरफ होता है हमेशा मैग्नेटिक फील्ड, तो ये मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन रहेगी। इसको रेडियल मैग्नेटिक फील्ड बोलते हैं। वैसे इस मैग्नेटिक फील्ड का नाम क्या है, रेडियल मैग्नेटिक फील्ड। अच्छा, इसका नाम ऐसा क्यों, रेडियल मैग्नेटिक फील्ड क्यों? क्योंकि देखो ये जो सर्कल बनेगा दोनों मैग्नेट्स के बीच में, ये उसके रेडियस के अलोंग होगा ऑलमोस्ट। किसके अलोंग होगा? रेडियस के अलोंग होगा। ये जो ऐसा सर्कल बनाना, ये उसका सेंटर है, तो ये रेडियस के अलोंग है सारे के सारे मैग्नेटिक फील्ड लाइन। तो बीच में देखो ये पास पास आ गई मैग्नेटिक फील्ड लाइन। पास पास आने का मतलब है यहाँ पे स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड है। तो सर्कुलर मैग्नेट्स यूज करने का अगर आपको रीजन पूछा जाए तो एक रीजन तो क्या बताओगे कि बीच में जो कॉयल रखी जाएगी उसको ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड मिले, इस वजह से हम सर्कुलर मैग्नेट्स यूज करेंगे। इसके बारे में पूछते हैं एग्जाम में कि हमने सर्कुलर मैग्नेट्स क्यों यूज़ करी है, तो रीज़न क्या है, बीच में रखी गई जो कॉयल है उसको ज़्यादा से ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड मिले, इसलिए हम क्या यूज़ करेंगे, सर्कुलर कॉयल यूज़ करेंगे। ठीक है, फिर हम बीच में क्या करेंगे, एक कॉयल को रखेंगे। कॉयल को रखने के लिए हम एक सिलेंड्रिकल आयरन का पीस लेंगे। ये एक सिलेंड्रिकल आयरन का पीस होगा और इसके ऊपर कॉयल को लपेटा जाएगा। कॉयल को एक सिलेंड्रिकल आयरन के पीस के ऊपर लपेटेंगे। एक सिलेंडर जैसा आयरन का, सॉफ्ट आयरन का पीस होगा और उसके ऊपर कॉयल को, कॉपर वायर की कॉयल को आप लपेट दोगे। तो इसके ऊपर क्या करना है, कॉपर वायर की कॉयल को लपेटना है। इस तरीके से चारों तरफ इसके ऊपर ऐसे वायर को लपेटा जाएगा तो ये कॉयल बन जाएगी। ऐसे कॉयल को दिखा देते हैं। ये इसके दोनों टर्मिनल्स हो गए, ये कॉयल के दोनों टर्मिनल्स हैं। इसको टर्मिनल वन और टर्मिनल टू बोल देता हूँ। दो सिरे होंगे ना कॉयल के, वायर को लोगे फिर ऐसे लपेटोगे, फिर उसका दूसरा सिरा होगा। एक सिरा टी वन है, एक सिरा टी टू है। इनको टर्मिनल इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि इनको सर्किट में कनेक्ट करने के लिए यूज़ किया जाएगा। जैसे यहाँ पे ये दिखा रखे ना दो, तो इनसे उस कॉयल के दोनों सिरों को जोड़ रखा है। तो आप सर्किट में कनेक्ट करोगे तो यहाँ पे वो सर्किट के अंदर जहाँ भी कनेक्ट करना है उसके कनेक्शंस कर दिए जाएंगे। तो ये टर्मिनल वन है, ये टर्मिनल टू है जो यहाँ पे ऐसे दिखा रखा है। फिर इसके बाद में क्या करना है, इसको एक स्प्रिंग से लटका देना है इस मैग्नेटिक फील्ड के अंदर। तो यहाँ पे एक स्प्रिंग रहेगी, ये देखो यहाँ पे क्या रहेगी, ऐसे एक स्प्रिंग रहेगी और उस स्प्रिंग से इसको लटका दिया जाएगा। ठीक है, स्प्रिंग का भी यूज़ है अपना, वो आपको बताता हूँ अभी। फिर एक स्केल रहेगा जिसके ऊपर हमको रीडिंग्स वगैरह मिलेंगी। ये अपना स्केल हो गया। स्केल हॉरिजॉन्टल प्लेन में होगा। वैसे हॉरिजॉन्टल प्लेन का मतलब ये कि ये कॉयल तो ऐसे वर्टिकली लटकी हुई है और इसके ऊपर ये पॉइंटर हमने ऐसे चिपका रखा है। पॉइंटर कहाँ है इसमें, पॉइंटर ये इसके ऊपर चिपका हुआ रहेगा। यहाँ तो जीरो रीडिंग लिखी है, जैसे अलग अलग रीडिंग लिखी है। अब ये डायग्राम में तो आपको लगेगा जैसे ये ऊपर है, ऊपर नहीं है, ये हॉरिजॉन्टल प्लेन में है बेसिकली। तो ये इसकी इनिशियल पोजीशन मान लो पॉइंटर की। फिर जैसे जैसे इसमें डिफ्लेक्शन आएगा ये दोनों साइड में डिफ्लेक्ट हो सकता है। यहाँ पे one two three four five six seven ऐसे रीडिंग्स लिखी होंगी, है ना, दोनों साइड में रीडिंग्स लिखी हुई है। तो ये पॉइंटर देखो एक्चुअली क्या है, ये सिलेंड्रिकल आयरन का पीस है, इसके ऊपर कॉइल को लपेट रखा है, इसके ऊपर पॉइंटर को ऐसे चिपका दिया। अब ये ऐसे मान लो ऐसे चिपका दिया। अब जब भी कॉइल घूमेगी तो ये पॉइंटर हॉरिजॉन्टल प्लेन में घूमेगा और स्केल भी हॉरिजॉन्टल प्लेन में ही है। ये ऐसा नहीं है कि ऐसे इसके ऊपर ऐसे चिपका दिया, ऐसे नहीं है। ये कैसे घूमेगा, हॉरिजॉन्टल प्लेन में घूमेगा। अब क्योंकि हॉरिजॉन्टल प्लेन में ड्रॉ नहीं कर सकता बोर्ड पे, है ना, इसलिए ऐसे दिखा दिया ऊपर। बाकी समझ गए क्या, इसके ऊपर ऐसे ये पॉइंटर चिपका हुआ है और जैसे ही कॉइल में डिफ्लेक्शन आएगा तो पॉइंटर भी उधर जाएगा, तो वो स्केल के ऊपर मूव करेगा, जिससे हमको आइडिया लग जाएगा कि भाई ज़्यादा रीडिंग आ रही है, कम रीडिंग आ रही है, पॉइंटर कहाँ पे पहुँच गया। इस तरीके से इसको लगाना है। तो पॉइंटर को भी यहाँ पे थोड़ा सा हाईलाइट कर देते हैं हम लोग। ये मान लो अपना पॉइंटर है, तो ये पूरा डायग्राम हो गया इसका। ठीक है, यहाँ पे कैसे दिखेगा डायग्राम, तो ये तो आप साइड से देख रहे हो, ऊपर से अगर आप इस डायग्राम को देखोगे तो आपको कैसा दिखेगा, ये दोनों मैग्नेट्स इस टाइप की दिखेंगी, मैग्नेटिक फील्ड ऐसा दिखेगा रेडियल, और उसके बाद में फिर ये जो सिलेंड्रिकल आयरन का पीस है ये कैसा दिखेगा, ये बीच में रखा हुआ दिखेगा यहाँ पे, ये अपना सिलेंड्रिकल आयरन का पीस है और इसके ऊपर ये कॉइल लिपटी हुई है, देखो ये। तो ऊपर वाला पोर्शन नहीं दिखेगा, ऊपर वाला सर्कुलर पोर्शन दिखेगा आपको, और एक ये जो कॉयल है इसका ये वाला पोर्शन, ये छोटा सा पोर्शन है ना, सिर्फ इतना इतना पोर्शन दिखेगा ऊपर से देखने पे, ठीक है। तो मैं इसको भी ड्रॉ कर देता हूँ, ये ऐसा कुछ आपको कॉयल वाला पोर्शन दिख रहा होगा, ठीक है। अब रेडियल मैग्नेटिक फील्ड क्यों यूज किया है, उसका एक रीजन तो मैंने आपको बताया था अभी। क्या रीजन था? बीच में जो कॉयल रखी हुई है इसको ज़्यादा से ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड मिले। ये रेडियल मैग्नेटिक फील्ड बीच में ज़्यादा होता है, साइड्स पे कंपैरेटिवली कम होता है। तो बीच में जहाँ पे कॉयल रखी जाएगी वहाँ पे आपको ज़्यादा से ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड मिले, इसलिए हम रेडियल मैग्नेटिक फील्ड यूज़ करेंगे। दूसरा इसका रीज़न होता है कि जब हम किसी भी कॉयल को मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं और उस पर करंट फ्लो करते हैं तो उसके ऊपर टॉर्क लगता है, और टॉर्क का फॉर्मूला क्या होता है? Tau equals to N I A B sine theta. Tau equals to क्या होता है? N I A B sine theta. यहाँ पे थीटा क्या होता है? एरिया वेक्टर और मैग्नेटिक फील्ड के बीच का एंगल। एरिया वेक्टर किधर माना जाता है हमेशा? प्लेन के परपेंडिकुलर आउटवर्ड, ठीक है। तो अगर सामने से कॉइल आपको ऐसे दिख रही है तो इसका एरिया वेक्टर इधर होगा, और अगर टॉप से देखोगे तो टॉप से देखने पे ऐसे दिखेगा ये वाला पोर्शन, तो इसका एरिया वेक्टर किधर होगा? नीचे की तरफ होगा। समझ गए क्या बात? इसको ऐसे घुमा के देखो, एरिया वेक्टर किधर होगा? नीचे। समझ गए ना बात? तो एरिया वेक्टर हमेशा आपको ये जो पोर्शन दिखेगा ना इसका, उसके परपेंडिकुलर दिखेगा। ऐसे है तो इस प्लेन के परपेंडिकुलर, और ऐसे है तो इस लाइन के जो इसकी एज होगी ना उसके परपेंडिकुलर दिखेगा। यहाँ पे दिखाएंगे तो यहाँ पे ये कॉयल का प्लेन होगा तो इसके परपेंडिकुलर आपको एरिया वेक्टर इधर दिखेगा। ये एरिया वेक्टर की डायरेक्शन समझ में आई क्या आपको? एरिया वेक्टर हमेशा प्लेन के परपेंडिकुलर आउटवर्ड, अगर ऐसे रखा तो इधर दिखेगा, ऐसे रखोगे तो इधर दिखेगा, ऐसे रखोगे तो नीचे दिखेगा। समझ गया ना बात? तो ये कॉयल जैसे रखी हुई है डायग्राम के अकॉर्डिंग, है ना, थोड़ा ऐसा ऐसा माना कि ये इसके कॉयल है और इसके परपेंडिकुलर एरिया वेक्टर माना जाएगा। अब यहाँ पे हम ये चाहते हैं कि ये जो टॉर्क इस कॉयल पे लगेगा ये ज़्यादा से ज़्यादा लगे, ताकि कॉयल में इजीली डिफ्लेक्शन आए, इजीली हम छोटे से छोटे करंट को मेजर कर पाएँ। तो उसके लिए साइन थीटा की वैल्यू मैक्सिमम रख, रखने की कोशिश की जाएगी, ताकि साइन थीटा की वैल्यू अगर मैक्सिमम होगी तो टॉर्क भी मैक्सिमम लगेगा। साइन थीटा की वैल्यू मैक्सिमम कब आती है? जब थीटा कितना होता है? 90 डिग्री। तो यहाँ पे रेडियल मैग्नेटिक फील्ड यूज करने से फ़ायदा ये हुआ कि इसका जो एरिया वेक्टर है वो हमेशा यहाँ पे जो मैग्नेटिक फील्ड होगा उसके परपेंडिकुलर ही रहेगा। अगर ये कॉइल मूव भी करेगी ना इधर उधर तो भी थीटा 90 ही रहेगा। जैसा अभी इस पोजीशन पे एरिया वेक्टर इधर है और ये वाला जो मैग्नेटिक फील्ड है इसको देखो, ये उसके परपेंडिकुलर है। कितना एंगल बन रहा है यहाँ पे? 90 डिग्री। अगर ये कॉइल ऐसे घूम जाए, मान लो अब ये कॉइल इधर की बजाय मान लो इधर आ गई, तो इसका एरिया वेक्टर इधर आ जाएगा और ये इस वाले मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर आ जाएगी। तो एनी टाइम थीटा क्या रहेगा यहाँ पे?
90 डिग्री रहेगा। अगर आप सीधा सीधा जो मैग्नेटिक फील्ड है, जो बार मैग्नेट प्रोड्यूस करते हैं वो यूज़ करते, तो जब जैसे ही कॉइल घूमती तो वो थीटा चेंज होता रहता, और थीटा चेंज होता तो टॉर्क की वैल्यू भी चेंज होती, तो फिर साइन थीटा कांस्टेंट भी नहीं रहता और ये बार बार चेंज होता तो टॉर्क भी कम ज़्यादा लगता, तो उससे प्रॉपरली फिर इसके ऊपर स्केल पे हम रीडिंग्स को लिख नहीं पाते, भी कितना कितने गैप पे हमको रीडिंग्स लिखनी है वो हम डिसाइड नहीं कर पाते प्रॉपरली। अभी क्या है, साइन थीटा कांस्टेंट है तो जो जो चीज़ें कांस्टेंट है उसके अकॉर्डिंग हम इजीली स्केल को इक्वल, जैसे इक्वल डिस्टेंस पे ये मार्क किए जा सकते हैं, क्योंकि सारी चीज़ें इसमें कांस्टेंट है, करंट को छोड़ के। करंट इसमें सर्किट पे डिपेंड करेगा कि सर्किट में कितना करंट है जिसको हमको मेजर करना है। बाकी इसके अलावा सारी चीज़ें देखो, साइन थीटा को तो हमने कांस्टेंट कर ही दिया है यहाँ पे थीटा 90 करके, एन मतलब नंबर ऑफ टर्न्स, इसमें जितने भी नंबर ऑफ टर्न्स होंगे, मान लो एन नंबर ऑफ टर्न्स है तो वो कांस्टेंट ही होंगे। इधर से जो भी करंट पास करोगे वो तो डिपेंड करेगा सर्किट के ऊपर, जो इसमें फ्लो होगा इस तरीके से कॉइल के अंदर और इधर से होता हुआ बाहर आ जाएगा, तो करंट तो सर्किट पे डिपेंड करेगा। ए मतलब एरिया ऑफ द कॉइल, वो भी कांस्टेंट है यहाँ पे। बी मतलब एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड, वो भी कांस्टेंट है, चेंज नहीं हो रहा बार बार। तो ये सारी चीज़ें कांस्टेंट हो गई देखो, यानी कि टॉर्क किस पे डिपेंड कर रहा है, सीधा सीधा करंट पे डिपेंड कर रहा है। जितना ज़्यादा करंट होगा सर्किट में उतना ही ज़्यादा टॉर्क लगेगा, उतना ही ज़्यादा इसमें डिफ्लेक्शन आएगा, ठीक है। तो ये तो हुई कि भाई ये क्या क्या चीज़ें इसके अंदर लगी हुई है, इसकी बात हो गई। अब हम बात करते हैं कि ये काम कैसे करेगा। अब इसकी वर्किंग समझना ध्यान से। अब क्या समझनी है, इसकी वर्किंग समझनी है, ठीक है। देखो किस तरीके से काम करेगा, बिल्कुल आसान है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, इन दोनों टर्मिनल्स को सर्किट में कनेक्ट कर देंगे जिसमें हमको करंट को मेजर करना है। तो सर्किट से कुछ करंट आएगा, इसमें फ्लो होगा कॉइल के अंदर, तो कॉइल के ऊपर एक टॉर्क लगेगा जो इस फॉर्मूले से कैलकुलेट किया जा सकता है। इसमें थीटा कितना लेना है अपन को, 90 डिग्री। तो थीटा अगर 90 लोगे तो टॉर्क को आप क्या लिख सकते हो, tau equals to N I A B sine 90, sine 91 हो गया, यानी कि जो टॉर्क लगेगा कॉइल पे वो होगा एन आई ए बी के बराबर। इतना टॉर्क कॉइल पे लगेगा जिससे कॉइल घूमेगी। कॉइल घूमेगी तो ये जो स्प्रिंग है जिससे इसको लटका रखा है इसमें ट्विस्ट आएगा। और स्प्रिंग की प्रॉपर्टी क्या होती है कि जब भी उसको मरोड़ा जाता है या उसको खींचा जाता है तो वापस से वो अपनी इनिशियल स्टेट में आने के लिए एक फोर्स डेवलप करती है या एक टॉर्क डेवलप करती है। उसको अगर ऐसे ट्विस्ट करोगे ना, मरोड़ोगे, तो वापस से स्प्रिंग अपनी इनिशियल स्टेट में आने के लिए एक टॉर्क प्रोड्यूस करेगी अपने अंदर, और अगर उसको खींचोगे या कंप्रेस करोगे तो वो फोर्स डेवलप कर लेती है, ठीक है। ये स्प्रिंग की स्ट्रक्चर की वजह से इसमें प्रॉपर्टी होती है। तो हमने देखा कि जैसे ही इसको सर्किट में कनेक्ट किया गया, कॉइल पे एक टॉर्क लगा जिससे कॉइल घूमी, कॉइल के घूमने से स्प्रिंग में ट्विस्ट आया, स्प्रिंग में ट्विस्ट आएगा तो स्प्रिंग एक टॉर्क प्रोड्यूस करेगी, और स्प्रिंग जो टॉर्क प्रोड्यूस करती है उसका फॉर्मूला होता है के इंटू फाइव। फाइव यहाँ पे वो एंगल है जितने एंगल से कॉइल रोटेट हो रही है। शुरुआत में ऐसे थी, मान लो करंट फ्लो करने से इसमें डिफ्लेक्शन आया होगा कुछ, तो कितने एंगल से घूम गई है, है ना, जो भी एंगल से घूमी है वो एंगल फाइव है। फाइव का मतलब क्या है यहाँ पे, Deflection in the coil, ठीक है। तो ये, अच्छा ये के क्या चीज़ है? के को हम बोलते हैं टॉर्जनल कांस्टेंट। जैसे स्प्रिंग के लिए दो कांस्टेंट डिफाइन किए जाते हैं, एक तो स्प्रिंग कांस्टेंट, एक होता है टॉर्जनल कांस्टेंट। अगर आप स्प्रिंग को खींचते हो तो कितना फोर्स डेवलप करेगी उसका फॉर्मूला अलग होता है। उसका फॉर्मूला होता है F equal to minus K X, जिसमें के का मतलब होता है स्प्रिंग कांस्टेंट, एक्स का मतलब कितना खींचा उसको, वो डिस्टेंस, ठीक है। और दूसरा फॉर्मूला होता है टो इक्वल्स टू टॉर्क के लिए फॉर्मूला होता है स्प्रिंग के लिए के इंटू फाई। के का मतलब है टॉर्जनल कांस्टेंट। ये डिपेंड करेगा कि किस टाइप की स्प्रिंग आप यूज कर रहे हो। अगर आपने टाइट स्प्रिंग यूज करी है तो उसका टॉर्जनल कांस्टेंट ज़्यादा होगा, लूज स्प्रिंग यूज करोगे इजीली ट्विस्ट हो जाएगी तो उसका टॉर्जनल कांस्टेंट कम रहेगा। और फाई क्या होगा, एंगल, जितने एंगल से वो ट्विस्ट हो गई। तो जितना ज़्यादा आप ट्विस्ट करोगे ना स्प्रिंग को, मरोड़ोगे, जैसे एक स्प्रिंग है ना, तो उसको ऐसे ट्विस्ट करोगे, एक सिरे को फिक्स कर दो, इसको ऐसे मरोड़ो, छोड़ते ही वापस से अपने इनिशियल स्टेट में आ जाती है स्प्रिंग। क्यों? क्योंकि अपने अंदर भी वो एक टॉर्क प्रोड्यूस करती है, उस टॉर्क का फॉर्मूला ये है, ठीक है। तो जैसे जैसे कॉयल अपनी इनिशियल स्टेट से टॉर्क की वजह से घूमेगी, एंगल बढ़ता जाएगा, डिफ्लेक्शन बढ़ता जाएगा, और जैसे जैसे डिफ्लेक्शन बढ़ेगा ये वाला जो टॉर्क है जो स्प्रिंग प्रोड्यूस कर रही है वो भी बढ़ता जाएगा। एक पॉइंट ऐसा भी आएगा जहां पे स्प्रिंग जो टॉर्क प्रोड्यूस कर रही है वो इस एक्सटर्नल टॉर्क जो कि कॉयल के ऊपर लगेगा करंट की वजह से उसके बराबर हो जाएगा। जैसे मान लो कि ये कॉयल इस तरीके से घूमना स्टार्ट करती है, तो जैसे जैसे ये घूमेगी इसका डिफ्लेक्शन बढ़ता जाएगा, अपने इनिशियल स्टेट से ये ज़्यादा ज़्यादा और ज़्यादा एंगल से डिफ्लेक्ट हो रही होगी, तो एंगल बढ़ेगा फाई, तो क्या बढ़ेगा, ये जो टॉर्क स्प्रिंग प्रोड्यूस कर रही है वो भी बढ़ता जाएगा। अब करंट की वजह से जो टॉर्क प्रोड्यूस हुआ है वो इतना है, तो ये वाला जो टॉर्क है जो स्प्रिंग प्रोड्यूस कर रही है जब बढ़ता बढ़ता इस करंट की वजह से प्रोड्यूस होने वाले टॉर्क के बराबर हो जाएगा, तो ये जो कॉयल है वो उसी पोजीशन पे रुक जाएगी। क्यों? क्योंकि इस पे दो टॉर्क लग रहे होंगे उस पोजीशन पे, एक तो करंट की वजह से टॉर्क जो उसको आगे ले जाने की कोशिश कर रहा होगा, एक स्प्रिंग टॉर्क जो उसको वापस अपने इनिशियल स्टेट में लाने की कोशिश कर रहा होगा, और एक पॉइंट पे दोनों बराबर हो गए तो इसका मतलब वहां पे जो कॉयल है वो रुक जाएगी। जहां पे वो रुकेगी वहां पे पॉइंटर भी रुक जाएगा जो इससे चिपका हुआ है, तो वहां पे कुछ रीडिंग आएगी। जैसे मान लो पॉइंटर यहाँ पे जाके रुक गया है ना, तो इससे कुछ रीडिंग हम नोट कर लेंगे कि भाई ये यहाँ पे पहुंच गया, इसका मतलब इतना करंट सर्किट में होगा या इतना वोल्टेज होगा। तो ये जो डिफ्लेक्शन हो रहा है ना कॉयल के अंदर, जिस एंगल से ये डिफ्लेक्ट हो रही है, जिस एंगल से पॉइंटर डिफ्लेक्ट हो रहा है, वो एंगल यहाँ पे पुट करके हम ये पता कर सकते हैं कि कितना टॉर्क स्प्रिंग प्रोड्यूस कर रही होगी, और उस स्प्रिंग टॉर्क को हमको बराबर करना होगा करंट की वजह से प्रोड्यूस होने वाले टॉर्क के। तो हम ये पता कर सकते हैं कि कितना करंट सर्किट में होगा या कितना डिफ्लेक्शन आ रहा होगा। जैसे देखो यहाँ पे जिस पॉइंट पे, जिस पोजीशन पे कॉयल रुकेगी, दोनों टॉर्क आपस में बराबर हो गए होंगे, वहां पे हम लिख सकते हैं कि ये जो स्प्रिंग टॉर्क है यानी कि के फाई, ये बराबर हो गया होगा करंट की वजह से प्रोड्यूस होने वाले टॉर्क के।
तो यहाँ पे फाई इक्वल्स टू क्या लिख सकते हो, के को इसके नीचे लिख दो, तो एन ए बी अपॉन के, और आई को मैंने अलग कर दिया क्योंकि आई सर्किट पे डिपेंड करेगा, करंट सर्किट पे डिपेंड करेगा कि ज़्यादा है या कम है, लेकिन बाकी चीज़ें कांस्टेंट है, तो इन कांस्टेंट्स को मैंने एक साथ लिख दिया, आई को अलग लिख दिया। एन मतलब नंबर ऑफ टर्न्स, ए मतलब area of the coil, B मतलब मैग्नेटिक फील्ड, के मतलब torsional constant of the spring, और आई मतलब करंट। तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि ये सारी चीज़ें कांस्टेंट है और फाई सिर्फ किस पे डिपेंड कर रहा है, करंट पे डिपेंड कर रहा है। इसका मतलब ये है कि सर्किट में जितना ज़्यादा करंट होगा उतना ही ज़्यादा डिफ्लेक्शन आएगा। सिंपल सी बात है, रिलेशन क्या शो कर रहा है कि जितना ज़्यादा सर्किट में करंट होगा उतना ही ज़्यादा डिफ्लेक्शन आएगा। तो अगर सर्किट में एक एम्पियर करंट है, वन एम्पियर करंट है, तो ये पॉइंटर वन पे चला जाएगा, टू एम्पियर करंट है तो टू पे चला जाएगा, थ्री एम्पियर करंट है तो थ्री पे। तो जितना ज़्यादा करंट होगा उतना ही ज़्यादा ये डिफ्लेक्ट होता रहेगा। तो उससे पता लग जाएगा ना कि कितना करंट है सर्किट में। पहले हम क्या करेंगे, एक नॉन करंट सर्किट में फ्लो करेंगे। इस galvanometer के थ्रू एक नॉन करंट फ्लो किया जाएगा। नॉन करंट मतलब जो हमको पहले से पता होगा कि वन एम्पियर है, तो वन एम्पियर पे जितना डिफ्लेक्शन आएगा वहां पे हम क्या लिख देंगे, वन लिख देंगे। फिर उसमें टू एम्पियर करंट फ्लो करके देखेंगे तो फिर इसमें जितना डिफ्लेक्शन आएगा वहां पे टू लिख देंगे। ऐसे स्केल पे रीडिंग लिख देंगे। फिर जब भी इसमें कोई अननोन करंट फ्लो किया जाएगा, किसी अननोन करंट वाले सर्किट में कनेक्ट किया जाएगा इसको, तो अगर पॉइंटर मान लो फोर पे चला गया, इसका मतलब उस सर्किट में करंट कितना है, फोर एम्पियर है, क्योंकि हमने पहले से नॉन करंट फ्लो करके देख रखा है ना कि इतना इतना डिफ्लेक्शन आता है। तो ये इस तरीके से स्केल डिजाइन किया जाता है इसका, और ये इसका कॉन्सेप्ट हो गया, इसकी वर्किंग हो गई कि कैसे ये काम करेगा। बिल्कुल आसान है। अब कोई भी galvanometer करंट या वोल्टेज को मेजर करने के लिए कितना सेंसिटिव है, इसको कैलकुलेट करने के लिए हम इसकी करंट सेंसिटिविटी और वोल्टेज सेंसिटिविटी भी कैलकुलेट करके देखेंगे। दो चीज़ें और कैलकुलेट करके देखनी है इसके बारे में कि करंट को मेजर करने के लिए कितना सेंसिटिव है और वोल्टेज को मेजर करने के लिए कितना सेंसिटिव है। सेंसिटिविटी का मतलब क्या होता है, अगर कोई डिवाइस छोटी से छोटी वैल्यू को मेजर कर सकता है, इसका मतलब वो ज़्यादा सेंसिटिव है, और सिर्फ बड़ी बड़ी वैल्यू को मेजर करता है, इसका मतलब कम सेंसिटिव है। ठीक है, तो सेंसिटिविटी मेजर करने के लिए हम क्या करेंगे, ये जो galvanometer है इसके लिए हम दो टाइप की सेंसिटिविटी कैलकुलेट करेंगे। कौन कौन सी, करंट सेंसिटिविटी और वोल्टेज सेंसिटिविटी। ये क्या चीज़ होती है इसको समझो। करंट सेंसिटिविटी और दूसरी चीज़ क्या है, वोल्टेज सेंसिटिविटी।
हमने अभी देखा था जो moving coil galvanometer है, इसका नाम moving coil galvanometer क्यों होता है? क्योंकि इसके अंदर कॉयल होती है जो मूव करती है, इसकी, इसलिए इसका नाम क्या है? Moving coil galvanometer. उसमें जो डिफ्लेक्शन आता है उसका फॉर्मूला होता है N A B upon K into I. ये फॉर्मूला हमने पढ़ा था अभी, ठीक है। तो करंट सेंसिटिविटी का मतलब है कि जो galvanometer है उसमें यूनिट करंट के लिए कितना डिफ्लेक्शन आ रहा है, वन एम्पियर करंट के लिए उसमें कितना डिफ्लेक्शन आ रहा है, या उसको ऐसे बोल दो डिफ्लेक्शन पर यूनिट करंट कितना है, उसी को हम बोलते हैं करंट सेंसिटिविटी। फॉर्मूला बना सकते हो इसका, डिफ्लेक्शन डिवाइडेड बाय करंट। अगर आपको ये पता है कि टू एम्पियर करंट फ्लो करने से जो कॉयल है वो सिक्सटी डिग्री एंगल से घूम जाती है, अगर टू एम्पियर करंट फ्लो किया जाए तो कितने एंगल से घूम जाएगी कॉयल, या पॉइंटर कितने एंगल से आगे चला जाएगा, सिक्सटी डिग्री एंगल से चला जाएगा। तो यूनिट करंट के लिए कितना डिफ्लेक्शन आएगा उसमें, सिक्सटी डिग्री डिवाइडेड बाय टू यानी कि थर्टी डिग्री। तो वो जो थर्टी डिग्री अपने पास आया वो आया वन एम्पियर करंट के लिए डिफ्लेक्शन, उसी को हम बोलेंगे करंट सेंसिटिविटी, ठीक है। तो करंट सेंसिटिविटी का मतलब क्या है, कितना डिफ्लेक्शन आया डिवाइडेड बाई कितना करंट फ्लो किया गया उसके अंदर। इस फॉर्मूले को अगर आप रीअरेंज करोगे तो फाइव अपॉन आई क्या बना सकते हो, यहाँ से एन ए बी अपॉन के लिख सकते हो। आया समझ में? देखो आई को इसके नीचे लिख दो तो एन ए बी अपॉन के बन गया ये। तो बस यही करंट सेंसिटिविटी का फॉर्मूला है। अगर आपको किसी भी galvanometer की करंट सेंसिटिविटी कैलकुलेट करवाए तो आप ये फॉर्मूला यूज करोगे, या तो डिफ्लेक्शन दे रखा हो और करंट दे रखा हो तो ये फॉर्मूला यूज कर लो, या फिर आपको number of turns, area, magnetic field और टॉर्जनल कांस्टेंट दे रखा हो स्प्रिंग के लिए, उनको आप ये पुट करके सॉल्व करके बता दो। तो ये तो हो गई करंट सेंसिटिविटी। इसी तरीके से वोल्टेज सेंसिटिविटी क्या होनी चाहिए बताओ सोच के। अगर galvanometer वोल्टेज को मेजर कर रहा है तो पर यूनिट वोल्ट उसमें कितना डिफ्लेक्शन आ रहा है, उसी को हम बोलेंगे उसकी वोल्टेज सेंसिटिविटी। जैसे यूनिट करंट के लिए कितना डिफ्लेक्शन आया उसको हमने बोला करंट सेंसिटिविटी। तो उसी तरीके से क्या बोलेंगे, वोल्टेज सेंसिटिविटी को हम कैसे डिफाइन करेंगे, deflection per unit current, current, sorry per unit volt, है ना। वोल्टेज सेंसिटिविटी को कैसे डिफाइन करोगे, डिफ्लेक्शन पर यूनिट वोल्ट कितना है, यानी एक वोल्ट के लिए डिफ्लेक्शन कितना आ रहा है। तो फॉर्मूला क्या बना दोगे, डिफ्लेक्शन डिवाइडेड बाई वोल्टेज। पाँच वोल्ट पे मान लो कि जो पॉइंटर है वो नाइन्टी डिग्री एंगल से घूम गया, तो एक वोल्ट के लिए कितना घूमेगा, तो नाइन्टी अपॉन फाइव करके निकाल लो, एटीन डिग्री। आया समझ में? ठीक है। तो फाइव अपॉन वी को हम ओम्स लॉ से वी को हम आई इंटू आर भी लिख सकते हैं। वैसे ओम्स लॉ के अकॉर्डिंग अगर कॉयल का रेजिस्टेंस, जो कॉयल आप यूज कर रहे हो, अगर उसका रेजिस्टेंस आर है सपोज करो, और उसमें आई करंट फ्लो किया जा रहा है, तो आई इंटू आर को हम वोल्टेज बोल सकते हैं ओम्स लॉ के अकॉर्डिंग। अब फाइव अपॉन आई की वैल्यू तो हमको पहले से पता है, वो देखो ऊपर भी कैलकुलेट कर रखी है, यहाँ से लिख दो, एक ही बात है। तो ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा N A B upon K into R.
ये किसका फॉर्मूला आ गया? ये आ गया वोल्टेज सेंसिटिविटी का फॉर्मूला। बात समझ में आई क्या? करंट सेंसिटिविटी का मतलब है करंट को मेजर करने के लिए galvanometer कितना सेंसिटिव है उसको बताना है, तो उसके लिए करंट सेंसिटिविटी कैलकुलेट करेंगे। कैसे कैलकुलेट करनी है? दो फॉर्मूले हैं, फाइव अपॉन आई करके कैलकुलेट कर लो या फिर एन ए बी अपॉन के वाला फॉर्मूला यूज करके सॉल्व कर लो। ठीक है, वोल्टेज सेंसिटिविटी का मतलब है वोल्टेज को मेजर करने के लिए हमारा जो galvanometer है वो कितना सेंसिटिव है। ठीक है, तो वोल्टेज सेंसिटिविटी कैसे मेजर करोगे? फाइव अपॉन वी ये फॉर्मूला यूज कर लो, या फाइव अपॉन आई आर ये फॉर्मूला यूज कर लो, या फिर N A B upon K R ये वाला फॉर्मूला यूज कर लो। जो डेटा क्वेश्चन में दे रखा होगा उसके अकॉर्डिंग फॉर्मूला यूज कर लिया जाएगा। ठीक है, आई बात है समझ में। अब कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि वोल्टेज या करंट सेंसिटिविटी को कैसे इंक्रीज किया जा सकता है। तो इंक्रीज करने का तरीका क्या है? तो इस फॉर्मूले के अंदर देखो क्या आ रहा है, एन ए बी अपॉन के। अगर आपको करंट सेंसिटिविटी को इंक्रीज करना है तो इस वैल्यू को देखो कैसे इंक्रीज कर सकते हो, नंबर ऑफ टर्न्स इंक्रीज करके कॉइल के अंदर, ए मतलब area of the coil increase करके, बी मतलब मैग्नेटिक फील्ड इंक्रीज करके। जो मैग्नेट्स आप यूज कर रहे हो moving coil galvanometer में उनको स्ट्रॉन्ग मैग्नेट्स यूज करो ताकि मैग्नेटिक फील्ड ज़्यादा हो, बी की वैल्यू ज़्यादा हो। के मतलब टॉर्जनल कांस्टेंट ये कम होना चाहिए, लेकिन स्प्रिंग कांस्टेंट या टॉर्जनल कांस्टेंट यहाँ पे क्या होना चाहिए, कम, क्योंकि अगर टाइट स्प्रिंग रहेगी तो सेंसिटिविटी कम रहेगी। रीज़न, क्योंकि अगर टाइट स्प्रिंग आपने लगा दी उसमें तो कॉइल घूमने की कोशिश करेगी तो टाइट स्प्रिंग उसको घूमने ही नहीं देगी, तो छोटी मोटी रीडिंग तो आ ही नहीं पाएँगी, पॉइंटर हिल ही नहीं पाएगा। समझ रहे हो बात? टाइट स्प्रिंग नहीं होनी चाहिए, लूज स्प्रिंग होनी चाहिए। लूज स्प्रिंग के लिए टॉर्जनल कांस्टेंट कम होता है, तो एन ए बी को बढ़ा दो और के को कम कर दो, उससे आप करंट सेंसिटिविटी को इंक्रीज कर सकते हो। वोल्टेज सेंसिटिविटी को कैसे बढ़ा सकते हो? एन ए बी को इंक्रीज कर दो और के और आर को कम कर दो। के मतलब टॉर्जनल कांस्टेंट, आर मतलब रेजिस्टेंस ऑफ द कॉइल, तो इनको तो कम रखना पड़ेगा और नंबर ऑफ टर्न्स, एरिया और मैग्नेटिक फील्ड इनको ज़्यादा रखना पड़ेगा, तो आप वोल्टेज सेंसिटिविटी को बढ़ा सकते हो। आया समझ में? और कोई डाउट है तो बताओ। इसके अंदर कंप्लीट हो गया moving coil galvanometer कंप्लीट। ठीक है, तो ये बातें समझ में आई क्या? इसमें इंपॉर्टेंट टॉपिक है, काफ़ी ज़्यादा स्टार लगाए लिए होंगे आपने। इसमें देखते हैं छोटे मोटे क्वेश्चन दे रखे हैं आपके नोट्स में। इस पर क्या क्या क्वेश्चन दे रखे हैं। पहला क्वेश्चन दे रखा है इसके ऊपर, why should the spring और suspension wire in a moving coil galvanometer have low torsional constant. जो सस्पेंशन वायर या जो स्प्रिंग यूज करते हैं moving coil galvanometer में, उसका टॉर्जनल कांस्टेंट कम क्यों होना चाहिए?
फॉर्मूला हमने पढ़ा था करंट या वोल्टेज सेंसिटिविटी का, जैसे करंट सेंसिटिविटी फॉर्मूला क्या था इसका, बोलो, N A B upon K, phi upon I भी लिख सकते हो या फिर एन ए बी अपॉन के लिख सकते हो। और वोल्टेज सेंसिटिविटी का फॉर्मूला क्या था, N A B upon K into R. इसने बोला कि जो टॉर्जनल कांस्टेंट है के, यहाँ पे के को हम टॉर्जनल कांस्टेंट बोल रहे हैं, तो के की वैल्यू कम क्यों रखनी है हमको, तो के कम रखोगे तभी तो करंट सेंसिटिविटी या वोल्टेज सेंसिटिविटी ज़्यादा होगी। अगर आपने टॉर्जनल कांस्टेंट ज़्यादा रखा, मतलब टाइट स्प्रिंग यूज कर ली, तो क्या होगा, पॉइंटर मूवमेंट कर ही नहीं पाएगा छोटे मोटे करंट के लिए, क्योंकि जब छोटा करंट या कम करंट फ्लो होगा कॉइल में से तो कम टॉर्क प्रोड्यूस हो रहा होगा, और कम टॉर्क से कॉइल हिलेगी नहीं, क्योंकि टाइट स्प्रिंग लगा रखी है, तो कॉइल हिलने भी तो चाहिए ना, तो कब हिलेगी, कब मूवमेंट होगा, जब आप लूज स्प्रिंग यूज करोगे, आप ऐसी स्प्रिंग यूज करोगे जो पतले वायर से बनी होगी, मोटे वायर से नहीं बनी होगी, लूज स्प्रिंग होगी, ताकि इजीली उसमें मूवमेंट हो जाए और आप इजीली करंट या वोल्टेज को मेजर कर पाओ। समझ में आया? टॉर्जनल कांस्टेंट कम रखने का रीजन क्या है, करंट या वोल्टेज सेंसिटिविटी को इंक्रीज करने के लिए। ठीक है, ये बता दिया था अभी वर्किंग में। अगला क्वेश्चन है, write two factors by which the current sensitivity of a galvanometer can be increase. ये सब आए हुए क्वेश्चन है देखो एग्जाम में। करंट सेंसिटिविटी का फॉर्मूला क्या बताया था, एन ए बी अपॉन के। कैसे बढ़ा सकते हो करंट सेंसिटिविटी बताओ, एन ए और बी इन तीनों की वैल्यूज बढ़ा दो और के को क्या कर दो, कम कर दो, तो इससे आप क्या कर सकते हो, करंट सेंसिटिविटी को इंक्रीज कर सकते हो। ये लिखना है, ठीक है। तो दो फैक्टर पूछे आप तो चार बता सकते हो। एन को बढ़ाना एक फैक्टर हो गया, ए को बढ़ाना एक फैक्टर हो गया, बी को बढ़ाना एक फैक्टर है, और के को कम करना एक फैक्टर है। तो चार पॉइंट लिख सकते हो ना, चार तरीके से आप करंट सेंसिटिविटी को बढ़ा सकते हो। इसी तरीके से अगर आपको पूछा जाए कि वोल्टेज सेंसिटिविटी को कैसे बढ़ाया जा सकता है, write two factors by which the voltage sensitivity of a moving coil galvanometer can be increased. Voltage sensitivity का फॉर्मूला क्या बताया था, N A B upon K into R. तो पांच तरीके से वोल्टेज सेंसिटिविटी बढ़ाई जा सकती है। एन को बढ़ाकर पहला तरीका, दूसरा एरिया ऑफ द कॉइल को इंक्रीज करके, तीसरा मैग्नेटिक फील्ड को बढ़ा के, चौथा के को कम करके, के मतलब टॉर्जनल कांस्टेंट को कम रख के, और आर मतलब रेजिस्टेंस ऑफ द कॉइल, इसको भी कम करोगे तभी वोल्टेज सेंसिटिविटी बढ़ेगी। तो आपको तो दो फैक्टर पूछे, आप तो पांच बता सकते हो, ठीक है, इस तरीके से।